हेलो गाइज, वेलकम टो दिस अमेजिंग प्लेटफॉर्म टाप टेन क्लासेज गाइज, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो आलेंगिक जनन के चार चरड होते हैं उसमें हम लोग पिछले लिक्चर में बिखंडन और मुकुलन के बारे में जान लिये थे गाइज, आज जो हम लोगों का तीसरा टॉपिक है, वह है बीजान द्वारा जनन आईए हम लोग उसके बारे में जानते हैं तो गाइस जो हम लोगों का तीसरा टॉपिक है वह है बीजाण द्वारा जनन गाइस बीजाण द्वारा जनन क्या होता है जब किसी भी जीव में उसमें नीशेचन एक गतिसील अवस्था के कारण होता है तो उसे हम लोग बीजाण जनन कहते हैं जब किसी भी जीव में नीशेचन उसमें उपस्तित एक गतिसील सरस्थना के द्वारा होता है तो उसे हम लोग बिजाणू द्वारा जनन कहते हैं जो बिजाणू द्वारा जनन होता है या दो प्रकार का होता है एक होता है चल बिजाणू जनन चल बिजाणू जनन क्या होता है जिवो में वह निसेचन जिसमें उनमें निसेचन एक गतिसील सरस्ना के द्वारा होता है तो उसे हम लोग चल बिजाणू जनन के परिभासा को हम लोग बिजाणू द्वारा जनन के नाम से भी जान सकते हैं इसका और इसका जो परिभासा है डिफिनेशन है वा स्थेम है तो इसलिए मैंने इससे नहीं लिखा इसी का लिख दे रहा हूं इसी के माधनम से आप लोग समझ जाईएगा तो गाईज आईए लिखते हैं जीवो में वा निसेचन जीवो में जीवो में वा निसेचन जीवो में वा निसेचन एक गतिसील एक गतिसील एक गतिसील सरचना के द्वारा होता है तो उसे चल भी जानु जनन कहते हैं जीवो में वह प्रेजनन जिसमें उसमें निशेचन एक गतिसील सरचना के द्वारा होता है तो उसे हम लोग चल भी जानु जनन कहते हैं और गाइज यह जो माध्याम होता है यह जल में होता है इसमें जली माध्याम होता है इसमें माध्याम जली होता है गाइज इसका एकजामपल होगा क्लोमाइडो मुनास गाइज यह होगा इसका एकजामपल अब आईए हम लोग इससे चित्र के माध्यं से समझते हैं गाइज जहां पर एक माधा क्लोमाइडो मुनास का चित्र है जो परिपक हो गई है इसके 25 में छोटे-छोटे क्लोमाडिया मुनास उपस्तित है कर दो एक है यह जो है यहां उपर से खूल गया है और जो कुछ क्लोमाडिया मुनास है वह बाहर की तरफ निसْकासित हो गए है अब यह बाहर जाएंगे जल में माद्यम जल के द्वारा निशेचन की क्रिया को पूर्ड करेंगे गाईज यहां हो गया इसका अिकलोमाडिया मुनास का चित्र जब यह पोड रूप से परिपक होते हैं तभी मादा क्लोमाइडो मुना से अलग होते हैं जब इधर इसका पूरा माध्यम जल होता है तो जब इधर उधर तैर कर जाकर निशेचन की क्रिया को पोड करते हैं जो इन में निशेचन का माद्यम में होता है जब इधर जल में जाएंगे तो उस युगमक क पाकर निशेचन की क्रिया को पोड करेंगे तो जाएज यह होगा क्लोमाइडो मोनास चल और जनन में अचल और जनन में आईए हम लोग उसे भी समझते हैं गाईज अब की बार रहेगा दूसरा अचल विजाण उजनन अचल अचल विजाण उजनन क्या होता है जिवो में वह प्रजनन जिवो में वह प्रजनन जिसमें निशेचन गतिसील न होकर इस्थिर अवस्था में होता है गतिसील न होकर गतिसील न होकर इस्थिर अवस्था में होता है इस्तिर अवस्था में होता है यह प्रक्रिया जलिय जीवों में होता है यह प्रक्रिया जलिय जीवों में होता है जलिय जीवों में होता है गाइज यह हो गया अचल भी जाड़ु जनन अचल भी जाड़ु जनन वह जीवों में वह प्रजनन है जिसमें निशेचन गतिसील अवस्था में न होकर एक इस्तिर अवस्था में होता है तो उसे हम लोग अचल भी जाड़ु जनन करते हैं गाइज इसका एक्जामपल होता है यूलो थ्रिक्स इसका एक्जामपल यूलो थ्रिक्स योलो थ्रिक्स गाईज अब आईए इसे हम लोग चित्र के माद्यम से समझते हैं गाईज जैसे यह भी जल में ही होता है तो यह पूरा जल हो गया उपर की तरफ उपर की तरफ पूरा जल हो गया और क्योंकि यह अचल है तो मतलब यह जमीन पर इस्थित होगा भले यह जल में होगा यह जमीन पर इस्थित होगा और जो क्लोमाइडो मोनास होता है वह जल में ही इस्थित होता है माले जी यह इसमें जमीन हो गया तो अब इसमें जमीन हो गया तो इसमें आईए हम लोग इसका चित्र बनाते हैं उसका चित्र कुछ इस प्रकार से होता है गाईज यहां उपर की तरफ कोनी इडिया होता है इस प्रकार की सरचना इसमें पाई जाती है यह इनी सेचन का कारण बनती है इनी के द्वारा इनी सेचन होता है और गाईज इसका यह किंद्रक होता है किंद्रक है यह यहां पर गाईज एक यूलो थ्रिक्स से इतने सारी यूलो थ्रिक्स का निर्माड होता है दिरे दिरे विभाजित होकर भी धेर सारे नए यूलो थ्रिक्स का निर्माड करते हैं गाईज इसे आम लोग बोलते हैं किंद्रक और यहाँ कोनेडिया कोनेडिया और इसमें यह सब कोच का द्रवे भरे रहते हैं और गाइज यह जो माध्यम होता है इसमें जल के द्वारा इसमें मतलब यह जली जियो होते हैं और यह जमीन पर समुद्रों में निजली अस्तर पर पाये जाते हैं समुद्रों में जो भूमी होती है यह भूमी पर पाये जाते हैं तथा इनका जो सेस भाग होता है वह जल में ही होता है सिस भाग जल में ही होता जथा जल में ही इनका निस्येचन होता है तो guys हम लोग अचल भीजाड़ु जनन और चल भीजाड़ु जनन दोनों के बारे में जान लिए अब जो काईक जनन का अब जो आलाइंगिक जनन का चौथा पाट है वह है काईक प्रजनन आईएब हम लोग काईक प्रजनन के बारे में जानते हैं जो काईक प्रजनन है वह आलाइंगिक जनन का चौथा और सबसे मुख्य भाग है काईक जनन के हम लोग भी सेस्ताएं के बारे में जानेंगे उनके उप्योग के बारे में भी जानेंगे तो गाईज आप हम लोगों का चौथा टापिक है काईक प्रजनन जो चौथा है वहा है काईक प्रजनन काईक प्रजनन गाईज काईक प्रजनन क्या होता है काईक प्रजनन किसे भी पेड़ पौदे के किसे भी पेड़ पौदे या वनस्पत के जड़ तना पत्तियों के द्वारा अगर नए जीव का निर्मार होता है तो उसमें होने वाले जनन की क्रिया को काईक प्रजनन कहते हैं गाईज एक बार फिर से किसे भी पेड़ पौदे या वनस्पत में उनके जड़ तना और पतियों के द्वारा होने वाले निस्यचन से नैजियू का निर्माड होता है तो उनमें होने वाले निस्येचन की इस घटना को काईग प्रजनन कहते हैं गाईज आई ये लिखते हैं जब पादपो में गाईज ये घटना पादम में ही होगा जब पादपो में उसके जड तना और पत्तियों के द्वारा नए पादप का निर्माण होता है नए पादप का निर्माण होता है तो उसे हम लोग काईग प्रजनन कहते हैं गाईज काईग प्रजनन का यह हो गया परिभासा जब पादपो में उसके जड तना और पत्तियों के द्वारा नए पादप का निर्माण होता है तो उसे हम लोग काईग प्रजनन कहते हैं अब गाईज यह जो काईग प्रजण है यह तीन प्रकार का होता है पहला हम लोग जानेंगे जड़ों के द्वारा जड़ों के द्वारा जड़ों के द्वारा काईग प्रजण क्या होता है जब किसी भी पादव में उसमें नए जीव का निर्माड जड़ के द्वारा होता है जब जड़ को उचित परिस्थिती में लाते हैं तो सोया में वह एक नए पादव का निर्माड करता है तो उसे हम लोग काईग प्रजण में जड़ों के द्वारा जनन कहते हैं गाईज आए लिखते हैं जब किसी पादप में जब किसी पादप के जड़ को उचित माध्यम में उचित माध्यम में ले आते हैं तो वे स्वयम एक नई पादप का निर्मान करते हैं स्वयम एक नई पादप का निर्मान करते हैं तो उसे जड़ों के द्वारा जड़ों के द्वारा काईक प्रजनन करते हैं जड़ों के द्वारा काईक प्रजनन जब किसी पादप के जड़ को उचित माध्यम में ले आते हैं पादप का निर्मान करते हैं तो उसे जड़ों के द्वारा काईक प्रजनन करते हैं इसका एक भाग होता है मुसला जड़ों के द्वारा मुसला जड़ों के द्वारा मुसला जड़ों के द्वारा इसका एक्जामपल हो जाएगा मुसला जड़ों के द्वारा इसका एक्जामपल हो जाएगा मुसला जड़ों के द्वारा जो एक्जामपल होता है चमेली सतावर डहे लिया चमेली सतावर डहेलिया गाय जी यदि अगर हम लोग इनके जड़ों को उचित माध्यम में लेकर जाते हैं तता उसके रोपाई करते हैं तो ये सोयम एक नए पादब का निर्माड करेंगे क्या क्या है चमेली सतावर डेहलिया इनके द्वारा सोयम एक नए पादव का निर्माढ होगा और गाज जो इसका दूसरा होता है वह होता है अपस्थानिक जड़ अब आप लोग जानते होंगे अपस्थानिक जड़ों में किस प्रकार के पादव पाते हैं अपस्थानिक जड़ों के द्वारा तो गाइज इसका एक्जामपल हो जाएगा अमरोद आवला गाइज इसका एक्जामपल हो जाएगा अपस्थानिक जड़ों के द्वारा अमरोद आवला अब जो मुसला जड़ों के द्वारा होता है वह होता है चमेली सतावर डहेलिया गैज यह हो गया हम लोगों का जो काईग प्रस्णन में होता है पहला स्टेज जड़ो के द्वारा काईग प्रस्णन में पहला स्टेज है जड़ो के द्वारा यह हम लोग समझ लिए अब हम लोग इसमें कोई चित्रूत्र तो बनाना है नहीं इसलिए इसमें कोई चित्र Spicy नहीं बनाएंगे अब हम लोगों का दूसरा आता है तनो के द्वारा गाइज अब हम लोगों का जड़ों के द्वारा हो गया जड़ों के द्वारा है एक मुसला जड़ एक होता है पस्थानिक जड़ इन सब के बारी में हम लोग जान लिए, अब जो हम लोगों का दूसरा है, इसमें काई प्रेजिनन में जो दूसरा वाला है, वह है तनो के द्वारा, तनो के द्वारा, जब पादपो में नए पादप का निर्मार, जब पादपो में नए पादप का निर्मार, उसके तनो के द्वारा होता है, तो उसे हम लोग तनो के द्वारा काई प्रेजिनन कहते हैं, गाइज, इसके भी दो प्रेकार होते हैं, एक होता है वाई वी तना, वाई वी तना, वाई वी तना, गाइज, यहाँ पर हम लोग तनो के द्वारा काई प्रेजिनन को पढ़ लिये हैं, अब इसके दो पार्ट होते हैं, एक होता है वाई वी तना, एक होता है भूम गतना, तो आईए हम लोग वाई वी तना के बारे में समझते हैं, काईक प्रेजिनन में वे पादप जिसमें बृत्ताकार काईक भाग उपस्तित होते हैं, बृत्ताकार काईक भाग उपस्तित होते हैं, तो उसके द्वारा नए पादप का निर्मार होता है, नए पादप का निर्मार होता है, तो उसे तनों के द्वारा काईक प्रेजिनन कहते हैं, तनों के द्वारा काईक प्रेजिनन कहते हैं, तनों के द्वारा काईक प्रेजिनन कहते हैं, यह हो गया, तनों के द्वारा काईक प्रेजिननने पहला आता है वाईवी तना, और दूसरा आता है अपस्थानिक तना, तो पहला आता है वाईवी तना, दूसरा आता है भुमिक तना, तो जो वाईवी तना होता है, इसका एक्जांपल हो जएगा, गुलाब, गुडह राव। वह अम्रूद गाईज इसमें हम लोग काईग प्रजनन को अपना कर इसके तने को काट कर उचित माध्या में अगर बुवाई करते हैं तो यह स्वयम एक नए पादप का निर्माड करते हैं और गाईज इसमें गन्ना भी आता है गन्ना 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 भी इसमें आता है क्योंकि गन्य को काड़ कर माली जैसे यहां गन्य है यहां पर इसके गोलाकार काई भाग उपस्तित हैं तता यहां पर यह कई फॉलकों मिश्तित हो जा तता यहीं पर कलिका पाई जाती है छोटे छोटे ऐसे कलिका पाई जाती है तो जब इसके हम लोग बुवाई करेंगे त तो या मिट्टी के अंदर आ जाएगा, या मिट्टी के अंदर आने के पस्चाद, या जो कलिका है, या धीरे-धीरे एक नए पादप का निर्माड़ ऐसे करने लगेगा, यहाँ यहाँ से, और यहाँ पीछे की तरफ से इसमें धीरे-धीरे ऐसे जड़ निकलते रहेंगे, निकलने लगेंगे, तो इसके द्वारा स्वमें एक नए पादप का निर्माड़ हो जाएगा, जिसको हम लोग समझ लिए वाई वी तना, अब इसमें आता है दूसरा भूमिगत तना, तो आईए हम लोग भूमिगत तना के बारे में भी समझते हैं, गाई जब इसमें दूसरा हो गया भूमिगत तना, भूमिगत तना, जब पादपो में, नई पादप का निर्माण, भूमिगत तनो के द्वारा, भूमिगत तनो के द्वारा होता है, तो उसे भूमिगत तनो के द्वारा, भूमिगत तनो के द्वारा काईक प्रजनन कहते हैं, काईक प्रजनन कहते हैं, गाईज यह हो गया भूमिगत तनो के द्वारा, इसका एकजामपल, जब पादपो में, नए पादप का निर्माण, भूमिगत तनो के द्वारा होता है, तो उसे हम लोग भूमिगत तनो के द्वारा, काईक प्रजनन कहते हैं, गाईज इसका एक्जामपल हो जाएगा हल्दी अधरक जितने भी भूम के तने आते हैं सब आलो हल्दी अधरक इत्याद गाईज यह हो गया आईए हम लोग इसमें चित्र के माध्यम से समझते हैं गाईज जैसे ही हो गया आलो और आलो में यहाँ पर छोटे छोटे कलिकाएं उपस्तित होती हैं छोटे छोटे कलिकाएं ऐसे उपस्तित होते हैं जिसे हम लोग आख भी बोलते हैं आख आखे या आख दोनों बोल सकते हैं गाईज यह जो आखे होती हैं यही एक नए कलिका का निर्माड करती हैं, जैसे माली जी हम लोग आलू ले लिए, आप्टर देट इसमें जब रोपाई कर दी हैं, रोपाई इसका कर दी हैं, तो यह पूर रूपेड जमीन के अंदर आ जाएगा, माली जी जमीन हो गया, यह मिर्दा हो गया, अब इसी के अं पीचे से धिरे-धिरे यहां से जड़ का निर्माड हो गया, और इसमें जखड़ा जड़ हो गया, इसमें आलू और अधरक, जैसे अधरक का सरजना कुछ इस प्रकार से होता है, आधरक में कुछ इस प्रकार के भाग देखे जाते हैं, तता इसमें इस प्रकार के कुछ सरसनाय होती है, टेड़ी मेड़ी है इसे इसे, और यहीं पर इसमें छोटे-छोटे कलिका पाए जाते हैं, यहीं पर, यह कलिका है, धिरे-धिरे यही कलिका, जब इसकी मिर्दा में हम लोग बुवाई करते हैं, तो यहीं जो कलिका होता है, इसे के द्वारा ही यहां से ऐसे पादब का निर्माड होगा, यहां से, और यह नीचे से ऐसे जड़ का निर्माड होगा, तो धिरे धिरे यह स्वाम एक नय पादप का निर्माड करेंगे, तो गाईज अब हम लोग जान लिए वाई वी तना और भूम्यत तना के बारे में, अब इसमें आता है एक पत्तियों के द्वारा, हम लोग तना और जड़ के बारे ने जीव का निर्माड होता है ने पादप का निर्माड होता है गाइज या जो काई प्रजनन होता है या केवल पादपो में होता है मनुस्यों में इस प्रकाश की प्रक्रिया को हम लोग नहीं अपना सकते हैं या केवल पादपो में होता है तो गाइज इसका जो अब तीसरा है काईग प्रजनन का त्यों तैसरा टॉपिक है वह बतियों के दौरा जो जब काईग प्रजनन में नए जयुचा निर्माड पत्तियों के द्वारा होता है तो उसे हम लोग पत्तियों के द्वारा काई प्रजन काते हैं जब पत्तियों के द्वारा जब पत्तियों के द्वारा नहीं पत्तियों में उपस्थित अपस्थानिक कलिका के द्वारा अपस्थानिक कलिका के द्वारा नए पादप का निर्मार होता है तो उसे पत्तियों के द्वारा काईक प्रजनन कहते हैं कर दो कि प्रजनन कहते हैं गाइच इसका इंग्जामपल हो जाएगा इसका इक्जामपल हो जाएगा ब्रायो फिलम की पत्ति और भायो फिलम की पत्ती ब्रायो फिलम की पत्ती गाइज यह हम लोग जान लिए पत्तियों के द्वारा जब पत्तियों में उपस्थित अपस्थानिक कलिक्या के द्वारा नए पादप का निर्माण होता है तो उसे हम लोग पत्तियों के द्वारा काई प्रसेडन कहते हैं गैज इसका एक्जामपल हो गया ब्रायो फिलम की पत्ती गैज आईए हम लोग चित्र के माध्यम से समझते हैं जैसे माल लीजिए ब्रायो फिलम का तना है और यहां से ब्रायो फिलम की पत्ती है यह गैज ब्रायो फिलम की पत्ती का एक प्रारूप है अब यहां पर अपस्थानिक कलिकाओं का निर्माड होने लगता है चुकि गैज यह ऐसे तो बोया नहीं जाएगा यह जमीन में ऐसे बोया जाएगा हम लोग इसे ऐसे दिखा नहीं सकते हैं जब इसकी बुवाई ऐसे करें तो यहां उपर से कलिका का निर्माड हो गया नीचे से जड़ का निर्माड होगा उपर से यहां कलिका का निर्माड होगा यहां नीचे से जड़ का निर्माड होगा तो गाईज हम लोग इसे ऐसे ही समझते हैं माले जी यहां पर ऐसे धीरे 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 अपस्थानि कलिका का निर्माड हो गया यहां पर भी अपस्थानिक कलिका का निर्माड हो गया अब यहां से ऐसे जमिन में नीचे की तरफ जट रहेंगे चुकि यहां पर पत्तियों के पीछे रहेगा मैं आपको समझाने के लिए आगे बना दे रहा हूँ यहां गाई जैसे होगा यहां पर यह सब जड़ हो जाएंगे तथा अब यह जड़ अब यह जो कलिका रहेगा यहां मात्रिक पत्ति से अलग हो करके स्वयम एक नए पादब का निर्माड कर देगा हो गया गाई इसके द्वारा ब्रायो फिलम की इसे हम लोग अपस्थानिक कलिका बोलेंगे अपस्थानिक कलिका तो गाईज यह हो गया पत्तियों के द्वारा काई प्रेजडन तो गाईज बस आज हम लोगों का जो अलगिक जनल के जितने सारे चरण होते हैं हम लोगों ने उसके बारे में पूरा आध्धन कर लिया है अब आईए हम लोग चाड़ के मादम समस्ते हैं हम लोग जितना सब पढ़े उसका एक सारांस बनाते हैं ताकि हम लोगों को आसानी से याद रहे तो guys यह सब हम लोगों का पूरा हो गया काई प्रजनन में तीन प्रकार की आवस्थाय होती है जडों के द्वारा, तनों के द्वारा पत्यों के द्वारा जड़ों में दो प्रकार के जड़ होते हैं तनों में दो प्रकार के तने होते हैं और पत्यों में किसी प्रकार के पत्ती नहीं होती है तो गाईज आईए अब हम लोग इसे चाड़ बनाकर चाड़ के माध्यम से समस्ती हैं आलाइंगिक जनन वा जनन होता है जिसमें नर्वा मादा दोनों ही एक ही जिव में उपस्तित होते हैं तो उसे हम लोग आलाइंगिक जनन कहते हैं जो आलाइंगिक जननन होता है यह 4 चरणों में समपन होता है यह है 4 चरणों में समपन होता है पाला तो इसमें हो जाएगा विकंडन दूसरा हो जाएगा मुकुलन तीसरा हो जाएगा बिजाणु द्वारा जनन और चोथा हो जाएगा काईक प्रजनन काईक प्रजनन काईच चोथा हो जाएगा काईक प्रजनन अब यहाँ पे जो विखंडन होगा या भी टू टाइप दो प्रकार का होगा एक होगा दी विखंडन एक हो जाएगा दी विखंडन और एक हो जाएगा बहु विखंडन बहुँ भी खंडन गाइज देवी खंडन का एक्जामपल हो जाएगा अमीबा अमीबा एकोस की जियो अमीबा बहु भी खंडन का हो जाएगा प्लाजमोडियम प्लाजमोडियम प्रोटो जोवन प्लाजमोडियम और गाइज जो मुगलन होता है मुगलन बिधी का कोई प्रकार नहीं होता केवल हाइड्रा में ही जो नए पादप का निर्माण होता है वो मुगलन बिधी के द्वारा होता है तो इसका कोई टाइप नहीं होगा तो जो इसका एक्जामपल हो जाएगा हाइड्रा हाइड्रा यहाबी दो प्राकार का हो जाएगा एक हो जाएगा चल भी जाणू प्लोमाइडो मोनास क्लोमाइडो मोनास और अचल भी जाणुका हो जाएगा यूलो थ्रिक्स यूलो थ्रिक्स यूलो थ्रिक्स और गाईट जो काईक प्रजनन होता है या काईक प्रजनन तीन प्रकार का होता है काईक प्रजनन तीन प्रकार का हो जाएगा पहला तो हो जाएगा जडो के द्वारा जडो के द्वारा दूसरा हो जाएगा तनो के द्वारा तनो के द्वारा और तिसरा हो जाएगा पत्तियो के द्वारा पत्तियों के द्वारा और गैज इसमें जो जड़ों के द्वारा होगा इसके भी दो प्रकार होंगे तनों के द्वारा इसके भी दो प्रकार होंगे पत्तियों के द्वारा कोई प्रकार नहीं जड़ों के द्वारा एक हो जाएगा मूसला जड़ मूसला और एक हो जाएगा अपस्थानिक और तनों के द्वारा एक हो जाएगा वाई यूवी और हो जाएगा भूमिगत गाइज जो मूसला जड़ इसका एक जामपल हो जाएगा अपस्थानी मुस्ला का हो जाएगा चमेली सतावर डहेलिया चमेली सतावर डहेलिया और जो मुस्ला का हो जाएगा चमेली सतावर डहेलिया और अपस्थानी का हो जाएगा आवला अमरूद आमला अम्रोद और गाहे जो वाईवी तना होता है वाईवी तना का हो जाएगा गुलाब, गुड़हल गुलाब, गुड़हल और गन्ना और भोमगत तना का हो जाएगा हल्दी, आधरक, आलो, प्याज, गाईज, यह आओ गया हम लोगों का पुरा एक जामपल, यह जो आलेंगिक जनन होता है, यह चार प्रकार की प्रक्रिडियाओं में संपन होता है, पहला विखंडन, दूसरा मुकुलन, तिसरा विजाणु द्वारा जनन, चवथा काई प्रक्रिडियाओं, विखंडन दो प्रकार का, दी विखंडन, बहु विखंडन, और जो मुकुलन हो गया, इसका नो टाइप, और दो विखंडन का, एक कोच के जिव अमीबा, इसका एक फिर इसके पशात काई प्रजन काई प्रजन के तीन टाइप होंगे पाला जडों के द्वारा दूसरा तनों के द्वारा तिसरा पत्तियों के द्वारा जडों के द्वारा में जड़ दो प्रकार के इसमें हो जाएंगे एक हो जाएगा मुसला जड़ एक हो जाएगा थानिज़न में आ जाएगा आवल आमणूरू तनों के द्वारा हो में जाएगा गुलाब गुड़हल यह सब अजाएंगे खली अद्रक प्याज अलू यह सब आजाएंगे और पत्यों के द्वारा ऎस्में व्यो जाएगा ब्रायो फिलम गाइज यह हो गया पत्तियों के द्वारा और यह इतना हो गया तनों के द्वारा और इतना हो गया जडों के द्वारा तो गाइज आज का वीडियो बस यहीं तक I hope अगर वीडियो आपको अच्छा लगा और अगर वीडियो में कोई भी डाउट हो तो आप लोग comment करके उस doubt को पूछ लिया करें आपके द्वारा comment किया हुआ doubt हम लोग उसे पढ़कर उसका आपको संतुष्ट answer देंगे फिर guys मिलते हैं आपसे next video में अगर आपको video अच्छा लगा हो तो video को like कर देजिए चैनल पर पहले बार आई हो तो चैनल को subscribe कर देजिए मिलते हैं आपसे next video में तब तक के लिए जय हिन जय भारत